हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Shivam study knowledge YouTube channel पर। दोस्तों आज हम nagrik Shastra का model paper लेकर आ चुके हैं, जो कक्षा बारह इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 और 21 बोर्ड परीक्षा का model paper लेकर आ चुके हैं, जो कि 2022 बोर्ड एग्जाम से संबंधित है। जो 2022 बोर्ड एग्जाम का पेपर देने वाले हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये model paper है। ये model paper के अनुसार ही आपका बोर्ड एग्जाम में वो आता है क्वेश्चन कि किस प्रकार से यदि आप ये क्वेश्चन आ जाए, पूर्णांक आपका सौ नंबर का रहता है बोर्ड परीक्षा में। जो nagrik Shastra के स्टूडेंट हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है। यदि आप ये model paper पूरा हल करके यदि आप जाते हैं बोर्ड एग्जाम में तो आपका पचास परसेंट मार्क बिल्कुल पक्का यहीं पर हो जाता है। दोस्तों यदि आप ये model paper पूरा हल कर देते हैं, यदि आपके अंदर जुनून है कुछ करने का और बोर्ड परीक्षा में पचानवे परसेंट लाने का nagrik Shastra सब्जेक्ट में या आल सब्जेक्ट में, तो आप इस तरह से आप model paper यदि हल कर देते हैं तो आपको पचानवे परसेंट लाने से बोर्ड एग्जाम में कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों पचानवे परसेंट लाने से पूर्णांक आपका जो nagrik Shastra में होता है सौ नंबर का होता है। समय आपका तीन घंटा पंद्रह मिनट का दिया होता है। पंद्रह मिनट आपके ये पेपर देने के लिए पढ़ा जाता है, यानी पेपर को जो होता है पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट दिया जाता है। तीन घंटा आपको पेपर हल करने के लिए। नोट में है, प्रारंभ में पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित निर्धारित है। जैसे मैंने बताया था आपको पहले ही, तीन घंटा पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट आपका जो होता है पेपर पढ़ने के लिए दिया जाता है, क्योंकि पेपर पढ़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। निर्देश में पहला जो निर्देश है, प्रारंभ में पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए हो जाता है। सभी प्रश्न दूसरे नंबर पे सभी प्रश्न अनिवार्य है, यानी आपको सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। तीसरा है, प्रश्न संख्या एक से दस तक बहुविकल्पीय प्रश्न है जिसका आपको एक नंबर मिलेगा। प्रश्न संख्या ग्यारह से बीस तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न जिनका प्रत्येक शब्द आपको दस शब्दों में यानी एक वाक्य में देना, यानी एक लाइन में, जैसे कि मैं आपको बता दूं एक लाइनों में इसका उत्तर देना है, जो कि आपका दो नंबर का होता है सोशियोलॉजी में। फिर प्रश्न है, प्रश्न संख्या इक्कीस से छब्बीस तक लघु उत्तरीय प्रश्न है जिनका प्रत्येक उत्तर आपको लगभग पचास शब्दों में देना है। जैसे कि मैंने बताया था आपको पचास शब्दों में इसका आंसर देना है। उसके बाद में छः नंबर प्रश्न संख्या सत्ताईस से लेकर तीस तक प्रश्न तक उत्तर को लगभग सौ से पच्चीस शब्दों में देना है इसका उत्तर। प्रश्न संख्या सत्ताईस से लेकर जो आपका लघु दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कहलाएगा। उसके बाद में है प्रश्न संख्या इकतीस से बत्तीस तक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है जिनका उत्तर प्रत्येक लगभग आपको ढाई सौ शब्दों में देना है, यानी आपको दो सौ पचास वर्ड्स में इसका आंसर देना है एक क्वेश्चन का। सभी प्रश्नों को निर्धारित अंक उनके सामने दिए हैं, जो मैं आपको बता दूं दोस्तों, यानी ये आपका बहुविकल्पीय क्वेश्चन स्टार्ट गया हो गया है। और सभी क्वेश्चन का मैं बता दूं एक लाइन, यानी जो क्वेश्चन होगा उसी के अनुसार उसका मार्क दिया होगा कि इस क्वेश्चन के ऊपर इतना मार्क है। यानी यदि आप ये क्वेश्चन का ले जाते हैं तो एक क्वेश्चन का एक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी बहुविकल्पीय में। तो खंड का खंड का से स्टार्ट है बहुविकल्पीय प्रश्न निर्देश में है।
निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के लिए दिए गए चार विकल्पों का सही उत्तर चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। यानी आपका ये जो है चार ऑप्शन है दोस्तों, ये आपका चार ऑप्शन है। चारों ऑप्शन में जो आपका राइट आंसर होगा वो उसके आपको ओनली वन उसी का बोर्ड परीक्षा की कॉपियों में लिख देना है। तो पहला जो हमारा क्वेश्चन है, कौन सा देश धुरी राष्ट्रों का सदस्य देश नहीं था? कौन सा देश धुरी राष्ट्रों का सदस्य देश नहीं था? का है जर्मनी, खा है इटली, गा है ब्रिटेन और घा जापान। तो इनमें से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इनमें से आपका सही उत्तर हो जाएगा ब्रिटेन, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा का, हिरोशिमा और नागासाकी किस देश में स्थित है? हिरोशिमा और नागासाकी, ये जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड है। का है ग्रेट ब्रिटेन, खा है संयुक्त राज्य अमेरिका, गा है इटली या घा जापान। तो इनमें से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? जापान इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। हिरोशिमा और नागासाकी किसमें है? जापान में स्थित है। फिर क्वेश्चन नंबर तीसरा है, ब्रालिन बर्लिन की दीवार खड़ी की गई कितने ईस्वी में खड़ी की गई, ये आपको बताना है। का है 1960 ईस्वी में, खा है 1961 ईस्वी में, गा है उन्नीस सौ बासठ में या घा उन्नीस सौ तिरसठ में। तो 1961 इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों। बर्लिन की दीवार खड़ी की गई थी 1961 में। मैंने आपको बताया था दोस्तों, आपको सभी model paper हल करके बताएंगे कि किस प्रकार से आपको बोर्ड एग्जाम में कॉपियों को लिखना है, यानी nagrik Shastra का लिखना है। यदि आप सौ पर सौ में सौ नंबर लाना चाहते हैं तो इसी प्रकार से लिखना है आपको। फिर क्वेश्चन नंबर हमारा फोर है, शाक थेरेपी का क्या अर्थ है? शाक थेरेपी, शाक थेरेपी का क्या अर्थ है ये आपको बताना है। का है आपका आघात पहुंचाकर उपचार करना, खा है उपचार करके आघात पहुंचाना यानी आघात पहुंचाना, चोट पहुंचाना, निजीकरण, निजीकरण को बढ़ावा देना, निजीकरण का विरोध करना। तो इनमें से आपका का राइट आंसर हो जाएगा आघात पहुंचाकर उपचार करना, ये शाक थेरेपी का अर्थ है। फिर क्वेश्चन नंबर हमारा पांचवा है, बैंकॉक घोषणा पत्र किस संस्था के द्वारा गठित किया गया ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप गूगल में सर्च कर लीजिएगा, क्योंकि इसका, इसका आंसर आपको बोर्ड यानी कमेंट में नीचे बताना है इसका आंसर, यानी यदि आपको पता है तो कमेंट में प्लीज़ बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर। फिर क्वेश्चन नंबर छः है, गांधी जी की हत्या किस स्थान पर की गई थी? यानी महात्मा गांधी जी की हत्या किस स्थान पर की गई थी? तो का है साबरमती, खा है चंपारण, चंपारण या गा दिल्ली या घा अहमदाबाद। तो इनमें से सही उत्तर हो जाएगा आपका दिल्ली में हुआ था महात्मा गांधी जी का हत्या गोली मारकर। फिर क्वेश्चन नंबर सातवां है, ऑपरेशन ब्लड किस क्षेत्र से संबंधित था? का है आपका डेयरी उद्योग यानी दूध का, मत्स्य उद्योग यानी मछली का व्यापार, खा है खाद्यान्न यानी खादों का व्यापार और मुर्गी पालन यानी मुर्गियों यानी हेन को पालना। तो इनमें से आपका चारों से राइट आंसर यानी सही उत्तर हो जाएगा आपका डेयरी उद्योग यानी दूधों को ऑपरेशन फ्लड की संबंधित किया जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव सॉरी एट है, बॉम्बे प्लान का उद्देश्य क्या था? बॉम्बे प्लान का उद्देश्य क्या था? भारत का राजनीतिक विकास, भारत का सांस्कृतिक विकास, ग है भारत का आर्थिक विकास या घ भारत के सर्वांगीण विकास। तो इनमें से आपका सही उत्तर हो जाएगा भारत का आर्थिक विकास करना। गा नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा, भारत का आर्थिक विकास करना। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन है, उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में आपातकालीन घोषणा के समय भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के पहले प्रधानमंत्री तो आपका का है जयप्रकाश नारायण जी, खा है इंदिरा गांधी, गा है लाल बहादुर शास्त्री या घा मोरारजी देसाई। आपका बोर्ड एग्जाम में सेम सेम इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन जो इसमें आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन को आपको क्या कर देना है, प्रश्नोत्तर में कन्वर्ट कर देना है। आपको क्वेश्चन नहीं लिखना है, आपको यदि आप प्रश्नोत्तर लिख देते हैं और इसमें से राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, इंदिरा गांधी भारत की प्रथम पहला प्रधानमंत्री थी उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी के युग में, तो आपको बस इंदिरा गांधी लिख देना है, ज़्यादा कुछ झाम करने की आवश्यकता नहीं है। फिर क्वेश्चन नंबर हमारा दस है, चिपको आंदोलन का संबंध किस राज्य से था? चिपको आंदोलन संबंध किस राज्य से था? का है हिमाचल प्रदेश, खा है अरुणाचल प्रदेश, घ है जम्मू कश्मीर या घ उत्तराखंड। तो इनमें से आपका उत्तराखंड सही आंसर हो जाएगा इसका। चिपको आंदोलन उत्तराखंड से प्रारंभ हुआ। अब बात कर लेते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न की, जो आपका आपका सोशियोलॉजी में दो नंबर का पूछा था। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी रहता है, बस आपको एक ही लाइन में इसका उत्तर देना रहता है, एक ही लाइन में, ओनली वन। तो प्रश्न नंबर ग्यारह है, सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? तो ये दोस्तों आपका हुआ था 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हुआ। दोस्तों याद रखिएगा, कॉपी और पेन में एक आप प्लीज ऐसी रिक्वेस्ट है कि आप कॉपी पेन ले लीजिए, उसमें सारे क्वेश्चन को नोट करते चले जाइए, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड है। फिर क्वेश्चन नंबर बारह है, आसियान के दो सदस्य देशों का नाम लिखिए। आसियान के दो सदस्य देशों का नाम लिखिए। तो पहला है बेकाक, दूसरा है थाईलैंड। तो ये दो दो देश आसियान के सदस्य हैं। फिर क्वेश्चन नंबर तेरह है, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ में भारत का सीमा विवाद को लेकर किस देश से युद्ध हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में भारत की सीमा विवाद से लेकर किस देश में वो हुआ था, यानी युद्ध हुआ था, विश्व युद्ध कहलाता है, वर्ल्ड वार टू। तो ये हुआ था चीन में, यानी चीन से हमारा सामना हुआ था हमारे भारत देश से उन्नीस सौ बासठ में। फिर क्वेश्चन नंबर चौदह है, पृथ्वी सम्मेलन किस समस्या को लेकर आयोजित किया गया था? पृथ्वी सम्मेलन किस समस्या को लेकर आयोजित किया गया था? तो ये आपका किस समस्या से लेकर गया, गया था? उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र संघ का पर्यावरण एवं विकास के मुद्दे पर केंद्रीय एवं सम्मेलन ब्राजील के रियो डी जेनेरो में हुआ था। इसका सम्मेलन यानी पर्यावरण सुरक्षा के लिए इसका सम्मेलन किया गया था। कहाँ पर? ब्राजील के रियो डी जेनेरो में। फिर क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, साझी संपदा का क्या अर्थ है? साझी संपदा का क्या अर्थ है ये आपको बताना है। साझी संपदा का क्या अर्थ है? तो धर्मनिरपेक्षता यानी साझी संबंध का आपका वो बताना है इसका अर्थ, यदि आपको पता है तो कमेंट में प्लीज इसका आंसर बताइएगा। फिर क्वेश्चन नंबर सोलह है, नक्सलवादी आंदोलन किस राज्य से प्रारंभ हुआ? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको बस एक ही लाइन में इसका आंसर देना है, ज़्यादा बड़ा आपको आंसर नहीं देना है। तो नक्सलवादी आंदोलन किससे, पश्चिम, किससे हुआ था दोस्तों? पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल इसका सही उत्तर हो जाएगा। नक्सलवादी, जो नक्सलवादी आंदोलन स्टार्ट हुआ था वो हुआ था किससे? पश्चिम बंगाल से। फिर क्वेश्चन नंबर हमारा सत्रह है, गोवा संघीय राज्य क्यों बनाया गया? गोवा संघीय राज्य क्यों बनाया गया ये आपको बताना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी आपका। गोवा संघीय राज्य क्यों बनाया गया इसको भी बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, सिक्किम विधानसभा का प्रथम चुनाव कब हुआ था? यानी सिक्किम विधानसभा का चुनाव पहले कब हुआ था? धर्म, ये आपको बताना विधानसभा का पहला चुनाव कब हुआ था। धर्मनिरपेक्ष राजनीतिक या गैर कानूनी धर्म के धर्म के रखे तथा सरकार धर्म के आधार पर किसी क्षेत्र भी, भी भेदभाव न करके किसका धर्मनिरपेक्षता का वो बनाया था, यानी ये सिक्किम का विधानसभा चुनाव था। फिर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, धर्मनिरपेक्ष शब्द का सार्थिक अर्थ है, तो धर्मनिरपेक्ष राजनीतिक या किसी गैर धार्मिक मामले में धर्म का दूर रखे तथा सरकार धर्म के आधार पर किसी से भी कोई भेदभाव ना करे, ये आपका धर्मनिरपेक्षता शब्द कहलाता है। फिर क्वेश्चन नंबर बीस है, मध्यावधि चुनाव किसे कहते हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारे महत्वपूर्ण प्रश्न है, बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड है और बोर्ड एग्जाम में ये बार बार क्वेश्चन आ ही भी रहे हैं क्योंकि महत्वपूर्ण है मोड। और ये यूपी एमएसपी द्वारा model paper ये जारी किया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट model paper रहता है, इसी से पूरा बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड वो क्वेश्चन आते रहते हैं। तो आपका जो दूसरा है बीसवां नंबर क्वेश्चन है, मध्यावधि चुनाव किसे कहते हैं? तो मध्यावधि चुनाव पाँच साल के चुनाव के साल में मध्यावधि चुनाव कहते हैं, यानी जो पाँच साल के बाद में यदि आप पाँच साल में जीत गए और पाँच साल राज करेंगे चुनाव यानी प्रधानी के चुनाव में, उसके बाद में प्रधानी के चुनाव में यदि आपका छः महीने के बाद में आपका सारा सामान ले लिया जाता है पोथी पथरा कि अगले चुनाव के आने बाद में यदि आप जीत हासिल करते हैं तो आपको पूरा सामान दे दिया जाएगा या विजेता को दिया जाएगा जो इसका हकदार होगा। तो ये आपका हो जाता है मध्यावधि चुनाव जो कि पाँच वर्षों में आता है। अब बात कर लेते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण कब किया गया? इनकी किन्हीं दो विशिष्ट संस्थाओं के नाम लिखकर तथा उनके कार्यों का उल्लेख कीजिए। यह आपका कितने पाँच नंबर का है, पाँच नंबर का ये लघु उत्तरीय प्रश्न है। फिर क्वेश्चन नंबर बाईस है, भारत के नागरिक के रूप में भारत की राष्ट्र संघ में स्थायी सदस्यता क्यों होनी चाहिए, इसके पक्ष में दो तर्क दीजिए, ये भी आपको बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर तेईस है, आसियान का निर्माण क्यों किया गया, क्या आपने कभी उद्देश्यों की पूर्ति में सफल, इसके पक्ष में अपने विचार को स्पष्ट कीजिए, यानी अपने विचारों में इसको स्पष्ट करना है आसियान का निर्माण को। फिर क्वेश्चन नंबर चौबीस है, दूसरी पंचवर्षीय योजना के मध्य औद्योगिक बनाम कृषि औद्योगिक बनाम कृषि विकास के विवाद में कारकों का उल्लेख कीजिए। क्या करना है आपको? कारकों का उल्लेख करना है। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। 1975 ईस्वी में आपातकाल लागू होने से हमें क्या सीख मिलती है, स्पष्ट कीजिए। 1975 में आपातकाल लागू होने से हमें क्या सीख मिलती है, ये आपको बताना है, स्पष्ट करना है। किसके सामने? एग्जामिनर के सामने क्वेश्चन जो आपका बता रहा है आपको राइट आंसर बस दे देना है। फिर क्वेश्चन नंबर 26 है, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत की किन्हीं दो क्षेत्रीय आकांक्षाओं के कारण सहित उल्लेख कीजिए। क्या करना है? सहित उल्लेख करना है। लघु उत्तरीय प्रश्न है, काफी इंपॉर्टेंट है आपका लघु उत्तरीय प्रश्न। फिर क्वेश्चन नंबर 27 है, भारत और चीन की उभरती अर्थव्यवस्थाओं में वर्तमान की एक ध्रुवीय व्यवस्था को चुनौती देने की क्षमता में क्षमता है। वर्तमान परिस्थितियों की दृष्टि से क्या आप इसका सहमत हैं, यानी क्या इससे सहमत हैं? अपने मत को पुष्टि में तर्क दीजिए। नहीं, ये आपका कितने नंबर का पूछा जाता है दोस्तों, कितने नंबर का आपका लघु उत्तर क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा? छह नंबर का आपका पूछ लिया जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट रहता है लघु उत्तर प्रश्न। तो भारत के चीन और उभरती अर्थव्यवस्थाओं में आपको ये कर करना है, क्षमता और वर्तमान परिस्थितियों की दृष्टि से क्या आपका इससे सहमत है, अपने वह मत को, अपने विचारों को इसमें पुष्टि करना है। फिर क्वेश्चन नंबर 28 है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो वीडियो को आप अभी लाइक कर दीजिए, लाइक नहीं किए हैं, और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बोर्ड ज्ञान से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो आपका 28 नंबर क्वेश्चन है, वैश्विक पर्यावरण की सुरक्षा में जुड़े मुद्दे 1990 के दशक में विभिन्न देशों के लिए प्राथमिक सरोकार सरोकार क्यों बनाया गया? किन्हीं तीन कारणों का उल्लेख करना, आपको तीन कारण के उल्लेख करने हैं। फिर क्वेश्चन नंबर 19 है, हरित क्रांति क्या थी? हरित क्रांति के बारे में हमने प्रॉपर वीडियो बना रहे हैं, आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इनकी दो सकारात्मक तथा दो नकारात्मक परिणामों का उल्लेख कीजिए। हरित क्रांति के दो सकारात्मक प्रभाव और दो नकारात्मक प्रभाव काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपका लघु स्तरीय क्वेश्चन में पूछा गया है, तो कम से कम आपको डेढ़ सौ शब्दों में इसका आंसर देना ही देना है। फिर क्वेश्चन नंबर तीस है, अयोध्या विवाद क्या था, इसका समाधान कैसे हुआ? अयोध्या जो प्रभु श्री राम की नगरी थी, इसका विवाद क्या था, इसका आपको राइट आंसर बताना है। इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, अयोध्या विवाद क्या था, काफ़ी महत्वपूर्ण था। अब बात कर लेते हैं दीर्घ उत्तर प्रश्न की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम में, और ये आपका आठ नंबर का पूछा जाता है बोर्ड परीक्षा में। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस है, शीत युद्ध क्या है? शीत युद्ध क्या है? दो ध्रुवीय विश्व का आशय स्पष्ट करते हुए शीत युद्ध के दायरों को उल्लेख करें। शीत युद्ध के दायरों को क्या करना है, आपको उल्लेख करना है। इसमें भी अथवा लगा है। दो ध्रुवीय विश्व का क्या अर्थ है, इसके विघटन के चार कारणों का उल्लेख करना है। यानी आपका दो नो ये दोनों क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और दोनों का आपका आंसर बताना है। तो इनमें से आपको अथवा लगाकर लगा है ता, ताकि आपको जो पसंद आए, यानी दो क्वेश्चन में से जो आपको अच्छा लगा है वो आपका मन करे, जो आपका दिल करे, उस क्वेश्चन का आंसर आप बोर्ड परीक्षा की कॉपी में लिख दीजिए। फिर क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्नलिखित देशों के साथ भारत के वैदेशिक वैदेशिक संबंधों की व्याख्या कीजिए। ये भी आपका आठ नंबर का है, बोर्ड एग्जाम की कॉपियों में लिखना है। पहला है भारत पाकिस्तान, दूसरा है भारत चीन, यानी जो दो वैदिक वैदिक संबंधों का व्याख्या है ये आपको बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर हमारा आठवां का लगा है, गुट निरपेक्षता की नीति का क्या अर्थ है? वर्तमान परिस्थितियों में भी ये भारत के लिए प्रशंसनीय है या इसके पक्ष में अपना मत स्पष्ट करने, यानी ये जो गुट निरपेक्षता है ये काफ़ी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है और हमने आपको प्रॉपर हल करके बता दिया है कि किस प्रकार से nagrik Shastra यानी class 12 के स्टूडेंट है जो nagrik Shastra का पेपर किस प्रकार से पूछ ले आएगा, तो इसी प्रकार से प्रॉपर पूछ ले आएगा। तो आई होप ये पूरा आपको वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।